Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। मुझे लग रहा है कि अब Bottom बन चुका है या फिर दो तीन दिन में Bottom बन जाएगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है भाई कि आप फ्यूचर में पोजीशन बना लीजिएगा, ऑप्शन बाई कर लीजिएगा। तो आप लोग फ्यूचर एंड ऑप्शन में पोजीशन मत बनाइएगा, बल्कि लॉन्ग टर्म के लिए पोजीशन बनाइएगा, डिलीवरी में शेयर खरीदिएगा। ये मार्केट है भैया, कुछ भी हो सकता है। रसिया से गंदी खबरें भी आ सकती हैं। आप लोग को पता ही कि रसिया और यूक्रेन के बीच में झगड़ा चल रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि अब ये झगड़ा खत्म होने वाला है, वॉर खत्म होने वाला है। और जैसे ही ये झगड़ा खत्म होगा, वॉर खत्म होगा, समझौता होगा, मार्केट बहुत ही तेजी से भागेगा। दो तीन दिन तक तो कई सारी कंपनी में अपर सर्किट लगेगा। दो तीन दिन में ही कई सारी कंपनी पांच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट चल जाएगा। तो इस बीच में पैसा किनका बनेगा? जो लोग एसआईपी कर रहे होंगे, डेली पांच हजार रुपए लगा रहे होंगे, दस हजार रुपए लगा रहे होंगे, दो हजार रुपए लगा रहे होंगे, पच्चीस हजार रुपए लगा रहे होंगे, तो पैसा सबसे पहले इन्हीं लोगों का बनेगा। लेकिन जो लोग बाद में खरीदेंगे वो लोग बाद में पैसा बनाएंगे। तो अच्छी अच्छी कंपनी का शेयर खरीदना स्टार्ट कर दीजिए, हर गिरावट में खरीदिए। अच्छी कंपनी का शेयर कोविड के पहले भी चल रहा था, कोविड के बाद भी चला, और ये झगड़ा जैसी खत्म होगा फिर से चलना स्टार्ट कर देगा, वॉर जैसी खत्म होगा फिर से चलना स्टार्ट कर देगा। तो आपको करना क्या है, अच्छी अच्छी कंपनी का शेयर खरीद के अपने PORTFOLIO में रख लेना है लॉन्ग टर्म के लिए। यही तो मौका होता है पैसा लगाने का। लेकिन आप लोग इस समय मार्केट से भाग रहे हैं। जो लोग डर के मौले पैसे लगाते हैं भाई ना, पैसा उन्हीं का बनता है। जो लोग कोविड में डर डर के पैसे लगाएं, नोटबंदी में डर डर के पैसे लगाएं, कोविड के सेकेंड वेव में डर डर के पैसे लगाएं, आज के डेट में वही पैसे बना रहे हैं। तो स्टॉक सिलेक्शन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छी कंपनी खरीदिएगा तभी पैसा बनेगा। मार्केट तो ऐसे ही चलता है, कोई फर्स्ट टाइम मार्केट नहीं गिर रहा है भाई, इससे पहले भी कई बार मार्केट गिर चुका है। हमें भी डर लगता था आप लोग की तरह, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि कौन सी कंपनी कैसे चलता है, किसमें पैसा लगाना चाहिए, किसमें पैसा नहीं लगाना चाहिए, किसमें हमको एवरेज करना है, किसमें हमको एसआईपी करना है, हमें नहीं पता था, क्योंकि हम बिगिनर थे, हमें पता ही नहीं था। हमें भी आप लोग की तरह डराए जाते थे। टीवी पे क्या होता है, जब मार्केट गिर रहा है तो बेचो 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 बेचो, भागो भागो भागो, और जब मार्केट चल रहा है तो खरीदो खरीदो खरीदो, यही होता है ना टीवी पे। लेकिन ये आप लोग को कोई नहीं बताएगा कि कहाँ पैसे लगाने हैं, किसको खरीदना है, किसको नहीं खरीदना है, किसमें एवरेज करना है, किसमें एसआईपी करना है। मार्केट तो बीस पच्चीस साल पहले भी गिरता था, पचास साल पहले भी गिरता था, हम भी आए थे मार्केट में तब भी गिरता था, लेकिन उस समय हमें डराए जाते थे। उस समय मुझे ऐसा लगता था कि हम जो पैसा लगाए मेरा पैसा डूब जाएगा, जैसे आप लोग को इस समय लग रहा होगा, और उस समय कोई बताने वाला भी नहीं था भाई। तो चलो मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले मैं जिस कंपनी को चूज किया हूं उसका नाम है सीडीएसएल। आप सभी लोग सीडीएसएल को बहुत ही अच्छी तरह से जानते भी होंगे। आपका सीडीएसएल में Demat account भी होगा, अगर सीडीएसएल में नहीं होगा तो आपका एनएसडीएल में होगा, क्योंकि दो ही तो है। तो भैया अगर आप सीडीएसएल में पैसे लगाते हो तो पैसा बनेगा, निश्चिंत होके पैसा लगाइए सीडीएसएल में। और ये स्टॉक अगर नहीं चलता है दो साल, पांच साल, छह साल, एक साल, छह महीने, तो आपको बेचना नहीं है। बेचने के लिए मत खरीदिए इस स्टॉक को। बेचने के लिए तो आप बेच दीजिएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। स्टॉक दो चार महीने नहीं चलेगा, दो चार साल नहीं चलेगा तो आप बेच दीजिएगा, लेकिन आपके बेचने के बाद ये एक बहुत बड़ी कंपनी बन जाएंगी। तो हम आपको यही सलाह देंगे कि सीडीएसएल आप लोग जो भी पैसे लगाते हैं, किसी भी प्राइस में खरीदते हैं, तो आपको बेचना नहीं है। इस स्टॉक को प्रॉपर्टी की तरह खरीद के छोड़ दीजिए। इस कंपनी में आपका पैसा कब डूबेगा? जब लोग शेयर मार्केट में पैसा लगाना बंद कर देंगे, Demat Account ओपन कराना बंद कर देंगे। इनका भाई मोनोपोली है, समझ लो, दो ही तो है, एनएसडीएल और सीडीएसएल। आपको लॉस हो या प्रॉफिट हो, सीडीएसएल जैसी कंपनी को प्रॉफिट होगा ही होगा, एनएसडीएल जैसी कंपनी को प्रॉफिट होगा ही होगा। और एनएसडीएल का भी अगर आईपीओ आता है तो आप लोग एनएसडीएल में पैसा लगाइएगा। जब तक मार्केट है इन कंपनियों में आपका पैसा बनता रहेगा। और अगर आपको यकीन नहीं है, करेक्शन से डर लगता है, तो फिर मार्केट में पैसा मत लगाइए, क्योंकि मार्केट ऐसी चलेगा भाई। अभी रसिया यूक्रेन के बीच में झगड़ा हो रहा है, दो साल बाद कहीं और झगड़ा स्टार्ट हो जाएगा, चाइना ताइवान के बीच में झगड़ा स्टार्ट हो जाएगा, तो ये सब तो चलता रहेगा। फिर से कोविड आ सकता है या फिर कुछ और भी आ सकता है। तो क्या बेच दोगे? तो बेचना ही है तो अभी से ही पैसा मत लगाइए। हम जो स्टॉक आप लोग को रिकमेंड करते हैं ना, वो बेचने वाला नहीं बताते हैं। हाँ, कंपनी में कोई दिक्कत है तो बेच के निकलिए, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि जब कंपनी डूब चुकी है तो फिर तो बेचना ही पड़ेगा। लेकिन आप लोग होल्ड किए हुए रहते हो। यस बैंक को कोई नहीं बेचेगा, सबको यस बैंक पसंद है, लेकिन सीडीएसएल जैसी कंपनी को सभी लोग बेचना चाहते हैं, अच्छी अच्छी कंपनी को सभी लोग बेचना चाहते हैं और यस बैंक में पैसा लगाना चाहते हैं, एवरेज करना चाहते हैं, एसआईपी करना चाहते हैं। आपको एसआईपी सीडीएसएल में करना है, ना कि यस बैंक में। सीडीएसएल का मार्केट कैप जो है वो तेरह हजार नौ सौ इकसठ करोड़ का मार्केट कैप है। तो भैया अभी कोई बहुत बड़ी कंपनी नहीं है, लेकिन इस कंपनी का मार्केट कैप पांच दस लाख करोड़ का भी हो सकता है, बीस लाख करोड़ का भी हो सकता है। और मुझे नहीं लगता कि इस कंपनी में कोई रिस्क है। रिस्क तभी है जब मार्केट खत्म हो जाएगा, एनएसई बीएसई खत्म हो जाएगा। लेकिन आप लोग को पता है ऐसा कभी होने वाला नहीं है। प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है ट्वेंटी परसेंट होल्डिंग है। आरओई आरओसी देख लो भाई, आरओसी जो है वो थर्टी टू परसेंट का है, आरओई जो है पच्चीस परसेंट का है, सेल्स ग्रोथ साठ परसेंट का है, प्रॉफिट ग्रोथ प्रॉफिट ग्रोथ एक सौ सात परसेंट का है। तो भैया इसका फाइनेंशियल बहुत ही बढ़िया है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो वेरी स्टेबल, फाइव स्टार मिल चुका है भाई। तो पैसा लगाना बनता है। आप अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, वेल्थ क्रिएशन के लिए पैसा लगाना चाहते हैं, बेटी की शादी के लिए पैसा लगाना चाहते हैं, घर खरीदने के लिए पैसा लगाना चाहते हैं, तो सीडीएसएल को अपने PORTFOLIO में जगह दे सकते हो, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। और इस कंपनी में अगर आप पैसे लगाते हो तो आपको शांति भी मिलेगा, क्योंकि आपको पता होगा कि सीडीएसएल में का पैसा नहीं डूब सकता है। ज्यादा से ज्यादा ये होगा कि स्टॉक आधा हो जाएगा या फिर दो तीन साल नहीं चलेगा। तो ये तो भाई किसी भी कंपनी में होता है।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी PORTFOLIO क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा PORTFOLIO बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
जिनके पास पेशेंस होगा वो लोग पैसा बना लेंगे, जो लोग होल्ड करेंगे वो लोग पैसा बना लेंगे। सीडीएसएल का आईपीओ जो आया था वो 19 जून 2017 को आया था, एक सौ रुपए के प्राइस पे आया था, पचपन साठ परसेंट सत्तर परसेंट प्रीमियम पे कंपनी लिस्ट हुई थी और तीन सौ रुपया के ऊपर भी गया था। लेकिन उसके बाद इस कंपनी में अच्छा खासा करेक्शन हुआ था, स्टॉक का प्राइस आधा भी हो गया था, अपने हाई से ये स्टॉक आधा भी हो गया था और दो ढाई साल बिल्कुल भी नहीं चला और कई लोग तो बेच दिए। जब दो ढाई साल नहीं चला तो सीडीएसएल को बेच दिए। लेकिन जब चलना स्टार्ट किया, कोविड के बाद ये स्टॉक जब चलना स्टार्ट किया तो पंद्रह सोलह सौ का हो गया। तो पैसा कौन बनाए? जो लोग खरीद के बैठे हुए थे, जो लोग दो ढाई साल परेशान हुए, आज के डेट में वही पैसा बना रहे होंगे। अब ये स्टॉक आपको तीन सौ रुपए के प्राइस में नहीं मिलेगा, चार सौ रुपए के प्राइस में नहीं मिलेगा, भूल जाइए। तो भले ही वो दो ढाई साल नहीं पैसा बना, लेकिन आज के डेट में पैसा बना रहे होंगे। और जो अभी पैसे लगाएंगे उनका पैसा तुरंत नहीं बनेगा, आने वाले डेढ़ दो साल बाद बनेगा, तीन साल बाद बनेगा, पांच साल बाद बनेगा। दूसरी जो मैं कंपनी चूज किया भाई उसका नाम है प्रिंस पाइप। ये एक Multibagger स्टॉक है और बहुत दिनों से ये स्टॉक चल नहीं रहा है और इस समय अच्छा खासा करेक्शन भी हो चुका है। और इस कंपनी में अगर आप पैसे लगाते हो भाई तो आपका पैसा बनना तय है। पाइप एंड फिटिंग का धंधा बंद कभी नहीं होगा। जिनको पाइप एंड फिटिंग खरीदना होगा वो खरीदेंगे ही खरीदेंगे, चाहे वो एस्ट्रल पाइप का खरीदे या फिर प्रिंस पाइप का खरीदे या फिर और भी जो कंपनी है। तो अगर आप लोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो प्रिंस पाइप में पैसा लगाइए, एस्ट्रल पाइप जैसी कंपनी में पैसा लगाइए।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी PORTFOLIO क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ, टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा PORTFOLIO बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
और ये सब स्टॉक को खरीद के भूल जाइए, जब तक आप भूलेंगे नहीं आपका पैसा बनेगा नहीं। मार्केट तो आपको बार बार डराएगा। और मार्केट गिरने से क्या प्रिंस पाइप का धंधा बंद हो गया है? बिल्कुल भी नहीं। मैं खुद भी प्रिंस पाइप में पैसा लगा के रखा हूं, तो आप लोग भी अगर लगा के रखें तो होल्ड कीजिए। मुझे नहीं लगता कि प्रिंस पाइप में आपका पैसा डूब जाएगा। प्रिंस पाइप का प्राइस पांच हजार भी होगा, दस हजार भी होगा, तो शांति से बैठे रहिए। तीसरी जो मैं कंपनी चूज किया भाई उसका नाम है L&T INFOTECH। ये एक IT sector की कंपनी है। इस कंपनी में आप अपने बच्चों की शादी करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए, वेल्थ क्रिएशन के लिए पैसा लगा के छोड़ दीजिए। ये सब कंपनी में मुझे नहीं लगता कि आपका पैसा डूब सकता है। और अगर आप लोग को ये सब कंपनी में डर लगता है पैसा लगाने से तो फिर आप पैसा कभी नहीं बना पाइएगा। L&T INFOTECH जैसी कंपनी में आपका पैसा बनना तय है। आप किसी भी प्राइस पे खरीद लोगे तो लॉन्ग टर्म में आपका पैसा बन ही जाएगा। और ये सब ऐसी कंपनी है जिसको आप लोग हर गिरावट में खरीदिए। और ये स्टॉक जब नहीं चलता है तो परेशान होकर बेचिए मत, ये सब बेचने वाला स्टॉक नहीं है। और ये सब कंपनी डिविडेंड भी अच्छा खासा देती है, तो जब ये स्टॉक नहीं चलेगा तो सिर्फ आपको डिविडेंड मिलेगा। मेरे पास भी इस कंपनी का शेयर है, जब ये स्टॉक चल नहीं रहा था मेरे को सिर्फ डिविडेंड मिल रहा था, हम भी उस समय परेशान थे, हमको भी लगता था कि बेच दूं, लेकिन मैं नहीं बेच पाया। क्यों नहीं बेच पाया? क्योंकि इस कंपनी का बैलेंस शीट बहुत ही मजबूत था। चौथी जो मैं कंपनी चूज किया भाई उसका नाम है पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड। ये भी एक ऐसी कंपनी है जिसमें आप लोग वेल्थ क्रिएशन के लिए पैसा लगा सकते हो। और जो लोग भी इस कंपनी में पैसे लगा के रखे भैया आप लोग बेचिए मत, ये स्टॉक ऊपर जाएंगे, पक्का जाएगा। पांचवी जो मैं कंपनी चूज किया भाई उसका नाम है BAJAJ FINANCE।
आज इस कंपनी में 6% का करेक्शन हुआ है, बैंक निफ्टी में भी 4-5% का करेक्शन हुआ है, निफ्टी में भी अच्छा खासा करेक्शन हुआ है। तो भैया ये खरीदने का मौका है। आप लोग को भी पता है कि BAJAJ FINANCE किस तरह से चलता है, मार्केट में तेजी होंगी, BAJAJ FINANCE जैसी कंपनी में आग लग जाएगा, ये आपको ही पता है, सबको पता है। तो आप लोग BAJAJ FINANCE को हर गिरावट में खरीदिए, कंपनी में कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, रिजल्ट भी अच्छा ही आया था।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस Start किया हूँ, जिनको भी PORTFOLIO क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ, टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा PORTFOLIO बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
लेकिन जब मार्केट गिरेगा तो जाहिर सी बात है BAJAJ FINANCE में भी करेक्शन होगा, BAJAJ FINSERV में भी करेक्शन होगा, तो पैसा लगाना बनता है भाई BAJAJ FINANCE में। एसआईपी कीजिए BAJAJ FINANCE में, हर गिरावट में खरीदिए। ये स्टॉक जब चलना Start करेगा तो हजार बारह सौ रुपया कब चल जाएगा, पंद्रह सौ रुपया कब चल जाएगा, आठ नौ हजार का कब हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा।
ओपन करना चाहते हो तो लिंक आप लोग को वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ZERODHA और UPSTOX का। UPSTOX में Demat Account ओपन करना बिल्कुल ही फ्री है, कोई भी चार्जेस आपको नहीं लगेंगे। जो भी लोग मेरे लिंक से Demat Account ओपन कराएंगे उनको इंटरडे टिप्स फ्री में दिया जाएगा। अगर फिर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल नहीं पाएगा। आप लोग क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएं तभी जाके आपका पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। धन्यवाद।